हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं आप सब गाइज। आज हम लोग को पढ़ना है most important and interesting part जिसका नाम है लेंसेज का पार्ट नंबर टू। फिलहाल चैप्टर का नाम है गाइज हमारा लेंसेज और ये चैप्टर नंबर हमारा सेवन है class 10th के लिए। आप देख रहे हो गाइज New indian era और ये है हमारा Science -1, ठीक है। और इसके बाद गाइज हम लोग मस्त से सारा एक्सरसाइज वगैरह सब कुछ करेंगे। गाइज आपको पता होगा कि हम लोग सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं, जो नोट्स वगैरह है सब कुछ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी, ठीक है। आप बस क्या करो कि telegram में जाओ और telegram में जाके वहाँ पे ज्वाइन हो जाओ और सारी की सारी नोट्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट अच्छे से मिल जाएगी। गाइज हम लोग कोई भी ऐसा नहीं कि आपको एकदम लिख के ऐसे दे दें और फिर सारा चीज़ आप पढ़ लो, भाई ऐसा रटने वाला काम नहीं है, सब कुछ समझा के मिलेगा। क्योंकि अगर आज आप रट लोगे लेकिन आगे चल के जब आप बड़ी क्लासेस में जाओगे इलेवेंथ में ट्वेल्थ, तो फिर आपको बहुत प्रॉब्लम होगी और आप कुछ समझ भी नहीं पाओगे और आप फेल होने के चांसेस आपके ज़्यादा हो जाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए गाइज हम लोग एकदम सिंपल सा एकदम आपको पूरा कॉन्सेप्चुअल चीज़ें मैं आपको एकदम सिखाता हूँ, एकदम कॉन्सेप्ट वाली चीज़ें, जिससे कि आपको सब कुछ एकदम मज़े से समझ में आए और फ्यूचर में आपका बहुत ज़्यादा फायदा हो। तो सिर्फ टेंथ ही नहीं, टेंथ के बाद भी आगे चीज़ें होती हैं, तो वहाँ तक के लिए आपको सब प्रिपेयर हो जाओगे ऑटोमेटिकली, ठीक है गाइज। सो आपको हैंड रिटन नोट सारी मिल जाएंगी जो कि आप अपने बोर्ड एग्जाम में इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। और ये इस, इस चैप्टर का पार्ट नंबर टू है। गाइज मैं आपको पहले ही बता दूं कि अगर आप लोग ने पार्ट नंबर वन नहीं देखा है तो आपको कुछ नहीं समझ में आने वाला है, क्योंकि मैंने सारी चीज़ें radius of curvature, centre of curvature, principal focus, focal length, optical centre, each and every things मैंने सब कुछ आपको समझा दिया है। तो प्लीज़ जाओ और अच्छे से वहाँ पे उस वीडियो को देख लो पार्ट नंबर वन को। ओके बच्चों, ठीक है। चलो तो गाइज आप मुझे instagram में भी फॉलो कर सकते हो। खैर आगे बढ़ते हैं। तो गाइज अभी देखो यहाँ पे अच्छे से हम लोग को एक चीज़ देखना है बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से। देखो सबसे पहली बात तो ये कि आपको जो चीज़ें मैं बता देता हूँ उस चीज़ को एकदम अपने दिमाग में एकदम बिठा लो, ठीक है। ये हमारा कौन सा लेंस है? कॉन्वेक्स लेंस है। हमारा यहाँ से सेंटर से एक लाइन जाती है जिसे हम क्या कहते हैं? प्रिंसिपल एक्सिस। क्या कहते हैं इसे हम? प्रिंसिपल एक्सिस। क्या कहते हैं इसे हम? प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं। फिर हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट थिंग्स कि हमारा मिडल में जो रहता है जिसे हम पॉइंट ओ कहते हैं, जिसका नाम है ऑप्टिकल सेंटर। फिर गाइज उसके बाद आपको पता ही होगा कि हम इसे क्या कहते हैं। यहाँ पे देखो थोड़े से दूर के डिस्टेंस में हमारे इस साइड भी और इस साइड भी एक पॉइंट होता है जिसे हम प्रिंसिपल फोकस कहते हैं। मैं इसे एफ से दिखाता हूँ, एफ से, ठीक है। ये हमारा प्रिंसिपल फोकस है जहाँ पे हमारी सारी इमेजेस बनती हैं। फिर गाइज अगर मान लो एफ जरूरी नहीं कि प्रिंसिपल फोकस कितना भी हो सकता है, ये हमको पता है, जरूरी नहीं कि सिर्फ एक ही रहेगा। तो बेसिकली बस इतना याद रखना कि प्रिंसिपल फोकस का जो डिस्टेंस होता है वो हम ऑप्टिकल सेंटर से ही मेजर करते हैं।
ठीक है। अब देखो हमारा प्रिंसिपल फोकस यहाँ पर भी हो सकता है, तो अब देखो अगर मान लो ये हमारा ये एफ वन है, ये भी हमारा एफ वन ही रहेगा, लेकिन ये डबल है ना, ये बात ध्यान रखना अच्छे से। ऐसे अगर मान लो ये हमारा एफ टू है, तो अगर मैं थोड़ा और दूर लेता हूँ तो मेरा two times of F two कहलाएगा। समझ गया अच्छे से? मतलब देखो <clears throat> कहने का मतलब ये है कि ऑप्टिकल सेंटर से लेकर के और यहाँ तक का ये डिस्टेंस हमारा एक फोकल पॉइंट का एक डिस्टेंस हो गया, ठीक है, ये इतना डिस्टेंस हो गया। तो आप ही बताओ कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस कितना रहेगा, डबल रहेगा ना, इसीलिए मैंने वहाँ पे उसको कितना दिया है, टू टाइम्स ऑफ एफ वन दिया है। ऐसे ही इस साइड भी मान लो, इस साइड भी सिमिलरली आप मान सकते हो, ठीक है, एकदम सेम कंडीशन है। <clears throat> चलो तो ये आपको समझ चुका है अच्छे से। भाई फोकल लेंथ क्या होता है, जो इसके बीच का ये पूरा लेंथ है इसे हम फोकल लेंथ कहते हैं, ठीक है, ये बातें आपको समझ के रखनी है। उसे हम एफ से दिखाते हैं, वो फोकल लेंथ है, और एफ वन हमारा प्रिंसिपल फोकस है, ओके, जो कि प्रिंसिपल एक्सिस में ही सब बनते हैं, ओके। चलो ये बातें आपको समझ के रखनी है। ये हमारा कौन सा लेंथ था, लेंस था, ये हमारा कॉन्वेक्स लेंस था, ओके माय डियर। तो ये सारी चीजें आपको समझ के रखनी थी जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब हम लोग बहुत सारी चीजें सीखेंगे। हमारा जो ऑब्जेक्ट रहेगा, देखो हमारा एक ऑब्जेक्ट हुआ करता है, है ना, फिर हमारा इस साइड में हमारी इमेज बनती है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो कभी भी माय डियर एक बात ध्यान रखना कि हमारा ऑब्जेक्ट इधर ही रहेगा और इमेज हमारी हमेशा इस साइड ही बनने वाली है। ऑब्जेक्ट से हमेशा लाइट की रे निकलती है जिसे हम इंसिडेंट रे कहते हैं। और जो हमने इसके पहले वाली वीडियो में तीनों लॉ पढ़े थे सबसे लास्ट में वीडियो के, उन तीनों लॉ को आपको याद रखना पड़ेगा। क्या थे वो तीनों लॉ? पहला लॉ था कि अगर हमारी लाइट, जो भी हमारी इंसिडेंट रे रहेगी, अगर वो पैरेलल है प्रिंसिपल एक्सिस को, तो वो लाइट हमेशा प्रिंसिपल फोकस में से जाएगी। सिमिलर कंडीशन, एक कंडीशन क्या थी कि अगर मान लो हमारी लाइट है और वो अगर प्रिंसिपल फोकस से जा रही है तो वो कहाँ से होकर के जाएगी, parallel to the principal axis. और लास्ट वाला रूल हमारा क्या था, लॉ, लास्ट लॉ हमारा ये था कि अगर कोई भी हमारी रे ऑफ लाइट हमारे अगर ऑप्टिकल सेंटर पे जाएगी तो बिना कोई डायरेक्शन चेंज के सीधे ही निकल जाएगी, विदाउट चेंजिंग एनी डायरेक्शंस वो सीधे क्रॉस हो जाएगी। समझ गया? तो ये तीनों लॉ हमने पढ़ा था और ये तीनों के तीनों लॉ गाइस एग्जाम में पूछा जाता है। ये कॉन्वेक्स लेंस की इमेज इसी फॉर्म में बनेंगे और ये बहुत चिंदी लॉ है, ठीक है। चलो अब हम एक प्रैक्टिकल परफॉर्म करते हैं, थोड़ा सा छोटा सा। देखो यहाँ पे आपको वही एक इमेजिनरी एक्सिस दिख रही होगी, मतलब देखो ये हमारा ऑप्टिकल सेंटर है, ये F1 है, ये आपको यहाँ पे F2 दिख रहा होगा, ये 2F2 है, ये 2F1 है, वो आपके ऊपर है, आप क्या लेते हो, इट्स योर चॉइस, ठीक है। चलो अब गाइज, अब देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कॉन्वेक्स लेंस, आप जरा अच्छे से ध्यान देखो कि समझेगा। ये हमारी कैंडल है और यहाँ पे देखो स्क्रीन में, स्क्रीन जहाँ पे हमारा ये दिख रहा है, ये कैंडल हमारी दिखेगी, जो यहाँ से लाइट इसके आगे जाएगी तो दिखेगी, ठीक है। तो देखो कैंडल यहाँ पे इन्वर्टेड है, उल्टा कैंडल ऐसी बननी चाहिए ना, लेकिन इन्वर्टेड बन रही है। अब देखो आपको मैं यहाँ पे सारी चीजें आपको सिखाता हूँ गाइस, ठीक है, कैसे मतलब ये सारी चीजें हुई, तो इस चीज को मैं अच्छे से आपको यहाँ पे बताता हूँ, ध्यान देना। देखो मैं क्या करता हूँ, इसी को प्रैक्टिकली मैं यहाँ पे करके दिखाता हूँ। देखो suppose, suppose my dear this is the This is the your convex lens, ठीक है। इसके सेंटर में से, इसके सेंटर पॉइंट जो है, सेंटर पॉइंट, इसके सेंटर में से ध्यान देना अच्छे से, इसके सेंटर में से ये गई मेरी प्रिंसिपल एक्सिस। अब देखो ये मेरा यहाँ पे देखो इसी जैसे बना रहा हूं मैं, ये मेरा टू एफ वन है, ये मेरा एफ वन यानी पहला प्रिंसिपल फोकस, ये दूसरा प्रिंसिपल फोकस, इधर भी मेरा वही सेम पहला प्रिंसिपल फोकस, इधर का मेरा दूसरा प्रिंसिपल फोकस, मतलब उतने ही डिस्टेंस में वो भी रहेंगे। जितना डिस्टेंस इसका गाइस यहाँ से लेकर के यहाँ तक है, उतना ही डिस्टेंस यहाँ से लेकर के यहाँ तक का भी रहेगा, ठीक है। ये बातें आपको समझ के रखनी है अच्छे से, ओके। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये मेरी कैंडल, मेरी यानी कि मेरा जो ऑब्जेक्ट है, अब कैंडल रखा हूँ, आप ऑब्जेक्ट भी मान सकते हो, तो ये ऑब्जेक्ट को मैंने एफ वन और इसके बीच में रखा है, ये मेरा ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है। अब हर एक ऑब्जेक्ट से लाइट निकलती है, देखो मैं पहली लाइट निकाल रहा हूँ, देखो फर्स्ट लाइट कैसे आपको इमेज बनाना है वो सिखा रहा हूँ मैं, ये प्रैक्टिकल के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो देखो अब मैं पहली लाइट मेरी निकली, अच्छे से ध्यान देना, दो से तीन कितनी भी लाइट निकाल सकते हो। पहली लाइट मेरी यहाँ से निकली तो एकदम सो सिंपल माय डियर, देखो हमने पढ़ा था फर्स्ट लॉ कि अगर हमारा कोई भी इंसिडेंट रे, जो हमारी ये इंसिडेंट रे है, ये पैरेलल रहेगी प्रिंसिपल एक्सिस को, ये हमारा प्रिंसिपल एक्सिस इसको पैरेलल रहेगा, तो ये कहाँ से होकर के जाएगा, ये हमारी जाएगी प्रिंसिपल फोकस में से। अब ध्यान देना अच्छे से, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये लाइट हमारी प्रिंसिपल फोकस में से जाएगी, ठीक है। ऐसे आपको ध्यान रखना अच्छे से, ठीक है। यहाँ पे मैं अच्छे से आपको बना देता हूँ, this is the light which is going from principal focus, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। नाउ अब एक और लाइट मैं गाइस यहाँ से निकालता हूँ, आपको हमेशा वो करना ही पड़ेगा, एक लाइट निकालो जो कि ऑप्टिकल सेंटर में से होकर के जाए, ऑप्टिकल सेंटर में से होकर के जानी चाहिए, ठीक है। एक ऐसी लाइट निकालो। नाउ गाइस अब आप ही मुझे यहाँ पे बता, थोड़ा सा इसको अच्छे से मैं लिखता हूँ, यहाँ पे अच्छे से लाइट खींचता हूँ, ऐसे लाइट खींचता हूँ, अच्छे से ध्यान देना, ठीक है। देखो इस तरीके से। चलो अब गाइस आप यहाँ पे थोड़ा दिमाग लगाओ अपना। पहला रूल हमने लगाया था हमेशा, देखो एक फिक्स रहता है, एक लाइट यहाँ पे जो जा रही ना, ये ऑप्टिकल सेंटर वाली, ये आपको हमेशा निकालनी पड़ेगी, और एक लाइट आप यहाँ पे सीधा ऐसे निकाला करोगे। ये दो ऐसे ही करना है और कुछ चांस नहीं है। कॉन्वेक्स लेंस के लिए हमको ऐसे ही करना है हमेशा, हमेशा के लिए याद कर लो कि कोई भी ऑब्जेक्ट चाहे आप यहाँ रख दो ऑब्जेक्ट, चाहे बीच में कहीं आगे पीछे किधर भी रखो यार, एक लाइट उसके ऊपर से सीधा पैरेलल रखने का और एक लाइट ऑप्टिकल सेंटर से निकालने का। समझ गया क्या? रूल के अकॉर्डिंग जो लाइट हमारी पैरेलल रहेगी वो हमारे प्रिंसिपल फोकस से जाएगी, और जो हमारी ऑप्टिकल सेंटर पे जाएगी वो बिना डायरेक्शन चेंज के सीधा निकल जाएगी। अब गाइस देखो यहाँ पे एक चीज आपको समझाता हूं, कभी भी ना माय डियर, अगर लाइट लाइट्स ये दोनों रे है, जो लाइट रे है, ये दोनों के दोनों अगर कहीं पर भी इंटरसेक्ट कर गए, क्या कर गए, इंटरसेक्ट कर गए, ठीक है, तो वहीं पे हमारी इमेज बनती है। कहां पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, यहां पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो गाइज यहीं पे हमारी इमेज बन जाएगी। लेकिन इमेज किधर बन रही है, ये एक्सिस के ऊपर था हमारा ऑब्जेक्ट, एक्सिस के ऊपर था हमारा ऑब्जेक्ट, लेकिन हमारी इमेज एक्सिस के नीचे बन रही है।
इसका मतलब क्या है कि हमारी इमेज जो है वो उल्टा है, इन्वर्टेड है। देखो ना, ये ऊपर था और ये देखो हमारी नीचे बन रही है, समझ गया। तो हमारी जो इमेज है, ऑब्जेक्ट सीधा था लेकिन इमेज जो है हमारी उल्टा बन रही है। तो वही चीज देखो आप यहाँ पे देख सकते हो, जो हमारी इमेज बन रही है माय डियर, ये उल्टी इमेज है। समझ गया कि नहीं समझ गया मैं क्या बोल रहा हूँ? ओके फाइन ग्रेट, मजा आ गया पढ़ के, है ना। इस तरीके से हमको ये पढ़ना होता है बहुत ही अच्छे तरीके से, ठीक है माय डियर। चलो तो आई होप कि अभी आपको ये अच्छे से बहुत ही बेस्ट तरीके से गाइस समझ गया होगा, बहुत ही बेस्ट तरीके से मैंने आपको समझाया है। ओके माय डियर, ठीक है। तो ये थी हमारी इन्वर्टेड इमेज, इसे हम इन्वर्टेड इमेज कहते हैं। गाइस आपने कभी ना कभी एक चीज सुनी होगी कि इन्वर्टेड और रियल इमेज होती है, इन्वर्टेड और हमारी कभी-कभी रियल इमेजेस के बारे में आपने सुना ही होगा, ठीक है। ऐसा आपने बहुत बार सुना होगा कि रियल और इन्वर्टेड इमेज के बारे में। देखो आपको एक चीज समझाता हूं, हमेशा लाइफ टाइम के लिए याद रखना। कभी भी मान लो अगर ये ऑब्जेक्ट है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, रियल इन्वर्टेड और वर्चुअल इमेज कब बनती है वो समझा रहा हूं, ये नाइन्थ में था और ये आपको कोई नहीं बताने वाला है। चलो यहाँ पे समझाता हूं, अच्छे से ध्यान दो, ठीक है। कभी भी ये मान लो आपका एक लेंस है, यहाँ से अगर आपकी प्रिंसिपल एक्सिस है, ठीक है, और मान लो कहीं पर भी आपका ऑब्जेक्ट था, तो जब कभी भी ध्यान देना, अगर मान लो ऐसे इमेज जा रही है, ये प्रिंसिपल फोकस से निकल गई, ये एक इमेज जा रही है, ठीक है, ऐसे एक इमेज जा रही है, ये यहाँ पे इंटरसेक्ट कर गई, ठीक है, तो यहाँ पे हमारा क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा। नाउ अब देखो जरा ध्यान से, ये हमारी इमेज, ये हमारा ऑब्जेक्ट था और उल्टा यहाँ पे हमारा ऑब्जेक्ट यहाँ पे बना है। तो गाइज इसको हम क्या कहते हैं कि हमारी इमेज, इमेज जो है वो इन्वर्टेड है, इन्वर्टेड है, लेकिन ये हमारी इमेज रियल रहेगी, ठीक है, ये बात आपको ध्यान देनी है। ये हमारी इमेज रियल कहलाएगी, रियल वाली हमारी इमेज कहलाएगी। लेकिन माय डियर अब मैं आपको एक चीज समझाता हूं कि कभी-कभी हमारी इमेज रियल और वर्चुअल भी बनती है। कैसे बनती है? रियल ना बनके वर्चुअल बनती है, रियल ना बनके वर्चुअल बनती है, समझ गया? ये मैं आपको बताता हूं। तो देखो ये कैसे बनेगी, ये तो चलो समझने का। देखो कभी भी रियल कब बनी थी ये पहले जान लो। रियल कब बनी थी? जब हमारी इमेज ऐसे जा करके और इंटरसेक्ट हुई थी कहीं ना कहीं, इंटरसेक्ट होगी तो ही हमारी वो इमेज रियल कहलाएगी। और ये इन्वर्टेड वाला तो बहुत आसान है, उल्टा दिख रहा है तो इन्वर्टेड ही रहेगा ना। लेकिन रियल का कॉन्सेप्ट समझो, रियल इमेज कब कही जाएगी? जब हमारी इमेज कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट करेगी, यहाँ पे इंटरसेक्ट करेगी। अब देखो मैं वर्चुअल इमेज की बात आपको करता हूं। मान लो सपोज दैट हमारी लाइन गई और ऐसे लाइट ये चली गई और ऐसे यहां से लाइट ये भी आके आगे निकल गया, लेकिन दोनों लाइफ टाइम इनफाइनाइट डिस्टेंस तक जाते जाओ जाते जाओ और कभी मान लो इमेज इंटरसेक्ट हुए ही नहीं, तब तो हमारी रियल इमेज नहीं बनेगी ना, क्योंकि रियल इमेज तभी बनती है जब हमारी इमेज इंटरसेक्ट होती है। तब गाइज हम लोग एक दिमाग लगाते हैं, तब हम लोग क्या करते हैं, इसके बैक साइड में ऐसे लाइन खींचते हैं। आपने देखा भी होगा कभी ना कभी, हम ऐसे बैक साइड में एक लाइन खींचते हैं, है ना, ऐसे बैक साइड में, और बैक साइड में जहां पर भी इंटरसेक्ट करती है वहां पे हम इमेज बनाते हैं। तब हमारी इमेज इस साइड ही बनती है जिधर ऑब्जेक्ट रहता है, ठीक है। तो अब बताओ, ऑब्जेक्ट हमारा ऐसा था और हमारी इमेज ऐसे बन रही है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारी इमेज है वो तो वर्चुअल है। कैसी है? वर्चुअल है, बट इरेक्टेड है। इरेक्टेड मतलब क्या होता है? इरेक्टेड मतलब जैसा ऑब्जेक्ट था वैसे ही हमारी इमेज भी है, समझ गया? इरेक्टेड है, खड़ी है, इन्वर्टेड नहीं है कि उल्टा है, था ऐसा और इमेज ऐसे बन रही है, ऐसा नहीं है, सीधा था, उल्टा नहीं है, मतलब सीधा खड़ा है इमेज। तो इरेक्टेड है इमेज और वर्चुअल भी है। क्यों वर्चुअल क्यों है? क्योंकि हमारी इमेज आगे बनी नहीं है मिरर में, समझ गया? वो बैक साइड में और बड़ी इमेज बन रही है, समझ गया? देखो ना कितनी बड़ी इमेज, ये कितना छोटा ऑब्जेक्ट था और इमेज कितना बड़ा बन रहा है, समझ गया? तो ऐसे हमेशा होता है। तो इमेज हमारी वो वर्चुअल कहलाती है। तो वर्चुअल और रियल इमेज, देखो इरेक्टेड और इन्वर्टेड तो आपको समझ चुका है, सीधा है तो इरेक्टेड है, अगर उल्टा बना तो इन्वर्टेड है। लेकिन रियल कब बनेगा? जब आगे इंटरसेक्ट करेगी हमारी लाइट, तब वो रियल कहलाएगी। और वर्चुअल कब बनेगा? जब आगे इंटरसेक्ट नहीं करेगा तो हमें पीछे बनाना पड़ता है इमेज वर्चुअली डॉटेड लाइन से, तो हम उसको कहते हैं virtual image. I hope guys कि आपको ये अच्छे से समझ गया है, ठीक है। ये हमने पढ़ा था नाइन्थ क्लास में। वीडियो को एक से दो बार रिवाइंड करो, आगे पीछे घुमा के देख सकते हो आप लोग बेस्ट तरीके से। चलो अब हम एक इमेज का ये डायग्राम देख लेते हैं कैसे हमारी इमेज बनती है। देखो अच्छे से समझना है आपको और कुछ नहीं समझना है, ठीक है। देखो यहाँ पे तो गाइज इस बार ये हमारा F1 पॉइंट था, ये हमारा F2 पॉइंट था। हमने फोकल लेंथ के बाहर दूर और बियॉन्ड, देखो दूर इमेज लिया, एक ऑब्जेक्ट लिया, ए बी नाम का एक इंसान या ऑब्जेक्ट समझो, जो भी समझो आप, ठीक है। अब आपको समझता है ना कि ये कैंडल है, देखो ऐसा कैंडल इसको समझने का, और ये बीच में लेंस है और यहाँ पे इमेज बनती है। इस साइड हमेशा इमेज बनेगी, इधर पे ऑब्जेक्ट रहेगा, बीच में लेंस रहता है, ठीक है। तो वही चीज यहाँ पे अभी हम ऐसे Science के फॉर्म में बना रहे हैं, वो प्रैक्टिकल था हमारा, ठीक है। तो ए और बी हमारा एक ऑब्जेक्ट है। अब पहली लाइन हमारी देखो यहाँ पे जा रही है, जो कि हमेशा प्रिंसिपल फोकस से ही निकलेगी। देखो यहाँ से प्रिंसिपल फोकस से ये निकल गई, ठीक है, आपको दिख भी गया रहेगा अच्छे से गाइस, ठीक है। चलो सेकंड इमेज हमारी यहाँ पे सीधा जाएगी, जो कि बिना चेंज हुए सीधा निकल जाएगी, और ये इमेज हमारी ऐसे ही जाएगी। आपने देखा कि यहाँ पे हमारा इंटरसेक्शन हुआ, तो देखो जब इंटरसेक्शन हुआ माय डियर, तो आपको समझ गया होगा कि जो हमारी इमेज है वो कैसी है। अब आप बताओ जरा इमेज कैसी बनेगी, आप कमेंट बॉक्स में भी लिख के बता सकते हो कैसी है हमारी इमेज। ये हमारी इमेज रियल है, रियल है क्योंकि इंटरसेक्शन हुआ है, और, और हमारी इमेज कैसी, इन्वर्टेड है, रियल बट इन्वर्टेड इमेज बनी है, समझ गया। तो ऐसे माय डियर आपको इमेज बनानी होती है, समझ गया कि नहीं समझ गया। तो इस तरीके से हमारा ऑब्जेक्ट फॉर्म हुआ। तो बस गाइस ये लाइन खींचने का एक ही तरीका है कि एक लाइन हमेशा बीच में से निकालना और एक लाइन हमेशा इधर में से निकालना, ठीक है। तो तभी हमारी इमेज बन जाती है और कुछ नहीं, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं पड़ती इसमें, ज्यादा दुनियादारी सोचने का नहीं।
मस्त इमेज बनती है। अब आपको वर्चुअल इमेज दिखाता हूं मैं। देखो अगर मान लो मैंने ऑब्जेक्ट को, आप ही बताओ जरा मुझे, अगर आप अपने मुंह को, फेस को मिरर के ज्यादा पास में ऐसे लेके चले जाओगे तो क्या होगा बताओ जरा, आप कितने बड़े बन जाओगे ना, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? तो देखो हमारा जो ऑब्जेक्ट है गाइस, हमारा जितना दूर रहोगे उतना अच्छा इमेज बनता है। आप दूर रहोगे ना तो आप देखो पूरा आपकी पूरी बॉडी मिरर में आ जाती है, लेकिन अगर आप जितना पास में जाओगे तो आपकी इमेज बड़ी बनती है और आप बराबर दिखते भी नहीं हो। उसी को हम वर्चुअल कहते हैं, और जब आप बराबर दिखते हो तो हम उसको रियल इमेज कहते हैं, रियलिटी जो दिखती है। समझ गया? अब देखो जरा कितनी यहाँ पे पागल बनती हुई है। हमारे ऑब्जेक्ट को हमने मिरर के मतलब अपने कॉन्वेक्स लेंस के ज्यादा पास में रख दिया। रूल तो वही है कि पहला इधर से खींचो तो फिर इधर फोकस लेंथ से जाएगा और दूसरा हमारा ऑप्टिकल सेंटर से निकल जाएगा। समझ गया? अब आपको क्या लगता है ये जीवन में कभी आगे चल के इनफाइनाइट तक भी जाएंगे तो कभी ये, कभी भी ये मीट करेंगी दोनों लाइन? कभी मीट नहीं होंगी इनकी लाइन की, हमेशा इंटरसेक्शन इनका मतलब होएगा ही नहीं, मतलब इनका इंटरसेक्शन कभी नहीं होने वाला है, दोनों लाइन कभी जुड़ेंगी नहीं। तो अब हम इनका इमेज कैसे बनाएंगे? अब हमको तो पता है कि इतना पास में अगर हम लेंस करेंगे तो बड़ा इमेज ही बनने वाला है, ये तो वर्चुअल है पक्का। लेकिन अब हमको बुक में दिखाना पड़ेगा ना डायग्राम खींच के, तो अब हम क्या करेंगे, जब इंटरसेक्ट ही नहीं करा तो इमेज कहाँ बनाएंगे? इमेज कभी बनती है जब हमारी जहां पे इंटरसेक्ट करता है वहीं पे हम इमेज बना देते हैं, लेकिन यहाँ पे इंटरसेक्ट ही नहीं कर रहा है तो हम क्या करेंगे, बैक साइड में जाएंगे, बैक साइड में, और ये देखो बैक साइड में यहाँ पर आकर के, और यहाँ पे हम जहां पर भी बैक साइड में, बैक साइड में लाइन खींचना स्टार्ट करने का, और जहां पर भी इंटरसेक्ट करेगा ही करेगा, पक्का करता है, तो जहां पर भी इंटरसेक्ट करेगा ना वहीं पे लाइन खींच देने का, और वहीं पे हमारी इमेज जो बनेगी वो हमारी इमेज क्या कहलाएगी, वो गाइस हमारी इमेज कहलाएगी, वही इमेज। लेकिन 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 हमारी इमेज ऑब्जेक्ट ऐसी थी और इमेज ऐसी है, ये तो पक्का है कि हमारी जो इमेज है वो इरेक्टेड है, लेकिन रियल है क्या? नहीं, वर्चुअल इमेज है। कैसी इमेज है? वर्चुअल इमेज कहलाएगी। ओके, तो इस तरीके से गाइस आपको ध्यान रखना है सारी चीजों का। तो जब इंटरसेक्ट नहीं करेगा तब वर्चुअल बनेगी, ठीक है, ये बात आपको जान के रखनी है। नाउ माय डियर, अब मैं आपको सारी कंडीशंस को दिखाता हूं यहाँ पे। अब आप यहाँ पे देख सकते हो सारी चीजों को, आप समझ भी जाओगे अच्छे से। देखो बहुत सारी इमेजेस हैं, मतलब कि देखो आपको सब समझाऊंगा लाइन टू लाइन, ठीक है। देखो मान लो सपोज ये पोजीशन दिया है, इमेज का पोजीशन दिया है, साइज ऑफ द इमेज और नेचर ऑफ द इमेज दिया है। कभी देखो रियल है तो कभी इन्वर्टेड, कभी रियल है इन्वर्टेड, कभी देखो यहाँ पे वर्चुअल है और इरेक्टेड है, तो ये बनते रहता है। अब मैं आपको यहाँ पे सब दिखाता हूं अच्छे से। पहली लाइन मैं आप लोगों को पहला ऑब्जेक्ट बना के दिखाऊंगा, पहला वाला। देखो यहाँ पे एट इन्फिनिटी पे, मतलब मेरा ऑब्जेक्ट जो रहेगा इन्फिनिटी पे है। देखो मैं यहाँ पे सब खींच के आपको दिखाऊंगा और आपको लाइन टू लाइन सबको समझना है। ऐसा कॉन्सेप्ट बताऊंगा कि आपका कोई टीचर ऐसा नहीं बताएगा, ध्यान देना अच्छे से। ये मेरा कौन सा पॉइंट है, ये F1 पॉइंट है, ये मेरा 2F1 पॉइंट है। चलो खींच दो सब फटाफट, ये पहले लिख लेने का, ये ना पहले ही लिख के खत्म कर देने का, मालूम है ना, नहीं तो कैसे गुंडा बनोगे तुम लोग, ठीक है। देखो अब यहाँ पे ना एट इन्फिनिटी पे बोला है, मतलब कि भाई ना तो F1 पे है ना F2 पे हमारा ऑब्जेक्ट है, इन्फिनिटी से आ रहा है। तो अब जब इन्फिनिटी से आ रहा है तो ये देखो इन्फिनिटी से ला लिया, ठीक है, चलो इन्फिनिटी से अब यहाँ पे आएगा तो ये F2 से ही जाएगा ना, दुनिया को मालूम है F2 से जाने वाला है। दूसरी बात, अब ऑप्टिकल सेंटर्स में से एक लेके जाने का है, तो अब इन्फिनिटी से आ रहा है तो अब हमको क्या पता किधर से आ रहा है, इन्फिनिटी से ही आ रहा है ना। तो जब भाई इन्फिनिटी से ही आ रहा है हमारा ऑब्जेक्ट का इमेज, अब इन्फिनिटी पे मैं कहाँ लिखूं, कहाँ पे बनाऊं ऑब्जेक्ट, में इनफाइनाइट में है, मतलब टू एफ वन के भी दूर है, तो मैं कहाँ से बनाऊंगा, तो मैं यहाँ पे लिख दिया इन्फिनिटी से आ रहा है। अब इधर भी वैसे मैं खींचूंगा, देखो ऐसा उधर भी खींचूंगा, देखो इधर इधर भी ऐसे ही खींचूंगा, समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो, समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो। अभी इन्फिनिटी से ही आ रहा है तो मैं क्या करूं अभी बताओ, आप ही जरा बताओ, इन्फिनिटी से आ रही है, लेकिन यहाँ पे इंटरसेक्टन करेगा, इंटरसेक्ट करेगा, और इंटरसेक्ट जब करेगा, क्योंकि मैंने क्या बोला था, जितना दूर रहेगा ऑब्जेक्ट उतना क्लियर दिखता है, रियल इमेज आती है। अगर आप मिरर के या किसी लेंस के दूर रहोगे तो आप रियल दिखाई देते हो, तो ये तो पक्का है कि इंटरसेक्शन होगा, ये दिमाग में रखना, दूर रहोगे तो जितना दूर उतना आप रियल बनाओगे इमेज, उतना आपका यहाँ पे इंटरसेक्शन होगा। और देखो इंटरसेक्शन हो गया, तो यहाँ पे इमेज कैसे बन रही है, यहाँ पे इमेज रियल बन रही है, रियल बट इन्वर्टेड है, बट कैसी है, इन्वर्टेड है। अब जरा मुझे ये टेबल देखो, रियल है बट इन्वर्टेड है, और इमेज कैसी बनेगी, बहुत छोटी पॉइंट इमेज। अब आप समझते हो ना मेरे पास मेजर करने कुछ नहीं है तो मैं ऐसे ही बनाऊंगा ना यार, इतना दिमाग लगा सकती हो। तो यहाँ पे रियल इमेज बन रही है, समझ गया, ये बात ध्यान रखना। तो पहली इमेज क्लियर हो गई। चलो अब आपको मैं दूसरी इमेज के बारे में दिखाता हूँ, दूसरा इमेज बनाता हूँ। क्या बोला है, बियॉन्ड टू एफ वन, मतलब टू एफ वन के पीछे है इमेज अभी मेरी, ठीक है, टू एफ वन के पीछे है। चलो तो ये देखो, ये मैं पहले लेंस बना लूंगा फटाक से अपना। अब देखो, अब आपको समझ चुका है यार, अब आपको सब समझ चुका है, ठीक है, अब आपको सब कुछ समझ चुका है। देखो ये मेरा एफ वन है और ये मेरा टू एफ वन है, और ये मेरा क्या है, ये मेरा एफ टू है और ये मेरा टू एफ टू है। ये तो ऐसे बनाना रहता है ना, ये मेरा टू एफ टू है, ठीक है गाइज। चलो ये अभी हमको बार बार चाहिए रहेगा तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ फटाक से, ये लो, ठीक है, अब मैं इसका यूज करूंगा बाद में। चलो अब देखो क्या बोला है क्वेश्चन में कि बियॉन्ड टू एफ वन, यानी टू एफ वन के पीछे है मेरी इमेज। तो चलो देखो ये टू एफ वन है और इसके पीछे मेरा ऑब्जेक्ट है। अब नहीं बोला कि इन्फिनिटी में है, तो पीछे है तो क्या हुआ, पहला इधर से खींचो पहले, और इधर पे जो देखो पैरेलल है ना अपने प्रिंसिपल एक्सिस को, प्रिंसिपल एक्सिस को पैरेलल, तो नियम यानी रूल नंबर वन ऐसे जाएगी इमेज। सेकंड कंडीशन हमारे ऑप्टिकल सेंटर में से लेके जाओ, देखो ऐसे इमेज जाएगी, देखो यहाँ पे इंटरसेक्शन हो गया। ये इमेज भी कैसी बनेगी, ये इमेज भी हमारी रियल है और ये भी हमारी इन्वर्टेड है। क्लियर बात समझा कि नहीं अच्छे से? इमेज कहाँ पे बनी है, यहाँ पे देखो बनी, देखो दिखा देता हूँ इमेज कहाँ पे बनी है, पोजीशन ऑफ द इमेज कहाँ है, between F two and two F two. देखो यहाँ पे अच्छे से देख सकते हो, between F two and two F two के बीच में है, समझा कि नहीं? देखो वहीं पे इमेज बनी कि नहीं बनी, समझ रहे हो ना? तो ऐसे ही आपको भी बनाना है, मैं आपके सामने क्रिएट करके दिखा रहा हूँ, जिससे कि आपको जिंदगी में कभी डाउट नहीं होना चाहिए। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो आपको? ठीक है, ये कॉन्सेप्ट आपको समझ के रखना है अच्छे से, ठीक है माय डियर। चलो <clears throat> ओके, ऐसे पढ़ाई करने का ना। अब देखो आगे देखते हैं हम लोग, आगे देखते हैं, ठीक है। चलो अगला कॉन्सेप्ट, अगला क्या बोल के रखा है, मान लो अगर टू एफ वन पे मेरी इमेज है, टू एफ वन पे ही मेरी इमेज है। अब पहले क्या थी, इन्फिनिटी पे थी, पहले इन्फिनिटी पे थी, फिर क्या हुआ थोड़ा पास में आया, अब मेरी इमेज टू एफ वन पे ही है।
तो चलो अब देखते हैं क्या बनेगा। अब देखो मैं पहले एक बार देखो ये सारा चीज ला दिया पहले ही, समझ गया अच्छे से। चलो अब मैं टू एफ वन पे ही इमेज ले लेता हूँ, मेरा ऑब्जेक्ट सॉरी ऑब्जेक्ट ले लिया। अब देखो ऐसा लाइन खींचूंगा, अकॉर्डिंग टू रूल पैरेलल है ना, तो कहाँ पे जाएगा ये अपने, अब समझ सकते हो ना ये कहाँ पे जाएगा, मालूम है ना, ये इधर से जाएगा फोकल पॉइंट से। और दूसरी इमेज आपको ऑप्टिकल सेंटर से लेके जाना होता है, ये भी यहीं पे बनेगा, समझ गया। ये भी इमेज कैसी बनेगी, रियल है और इन्वर्टेड है। कैसी इमेज है माय डियर, रियल है बट इन्वर्टेड है। अब आप यहाँ पे देख सकते हो, देखो यहाँ पे कैसे बनेगी, एट टू एफ टू पे इमेज बनेगी। अब हमको आप समझ सकते हो ना, हम लोग को यहाँ पे खींचने विचने नहीं आता है, तो ये एग्जैक्टली जो इमेज बनेगी ये टू एफ टू पे आएगी, समझ रहे हो ना। अभी कहाँ पे आप समझो इतना अच्छे से, अभी मैं कोई यहाँ पे मेजरमेंट करने के लिए कुछ लिया नहीं हूँ, यू कैन इमेजिन यार, इतना मत बोलना, ठीक है। तो ये टू एफ टू पे इमेज बनेगी, मतलब ये किसमें बना दिया मैंने, ठीक है, ये किसमें बना दिया मैंने, ये तो दूसरा वाला अपना है, ठीक है, ये ये दूसरा वाला है, दूसरी वाली इमेज है, अब हमने अभी इधर बनाई है। आप देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे ये रियलिटी में किधर पे जानते हो किधर पे इंटरसेक्ट करेगा, रियलिटी में इंटरसेक्ट ये यहाँ पे करेगा, यहाँ पे इंटरसेक्ट करेगा, आप देख सकते हो यहाँ पे इंटरसेक्ट करेगा, ठीक है। तो ये F2 पे, मतलब अगर आप ऑब्जेक्ट को किसी फोकस में रखते हो तो यहाँ भी किसी फोकस पॉइंट पे इमेज बनेगी और डिस्टेंस बराबर रहता है, ठीक है। ऐसे ही आप सबकी बना लोगे ना, ऐसे आप सबकी क्रिएट करना, सबकी मस्त बीच में रखना, फिर पास में रखना, ऐसे ऐसे करके। नाउ मैं एक लास्ट वाली इमेज बना के आपको देता हूँ, ये वाली मैं आपको बना के देता हूँ। F1 और O के बीच में जब हमारी ऑब्जेक्ट रहेगी, F1 और O का मतलब तो आप जानते ही रहोगे ना, देखो ये होता है हमारा O। अब देखो अगर इसके बीच में इमेज है, मतलब यहाँ पे हमारा ऑब्जेक्ट है, सॉरी इमेज नहीं ऑब्जेक्ट, अगर यहाँ पे ऑब्जेक्ट है तब आप कैसे बनाओगे, देखो ध्यान से अच्छे से। तब गाइस एक बात ध्यान रखना कि ये पहला तो हमारा इधर से जाएगा और ये देखो यहाँ से निकल गया, मतलब समझ रहे हो ना, अभी अपने पास कुछ मेजर करने को नहीं है यार, इधर से निकल जाएगा, ठीक है। आप स्केल वगैरह मस्त लेके बनाना, ठीक है। और देखो दूसरा, और दूसरी इमेज मेरी यहाँ से जाएगी, आपको लगता है कभी भी ये इंटरसेक्ट करेगा, कभी इंटरसेक्ट करेगा आपको लगता है नहीं करेगा। हमको इमेज चाहिए तो हम क्या करेंगे, बैक साइड में अब इसका बनाना स्टार्ट करेंगे। और देखो ये बैक साइड में मैं इसको बना दिया यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे मेरी इमेज बन गई। अब आप बताओ जरा कैसी इमेज है ये, ये इमेज हमारी कैसी रहेगी, ये हमारी पहली तो भाई ये वर्चुअल इमेज है और इरेक्टेड भी है, सीधी खड़ी है ना तो वो इरेक्टेड है। अब आप यहाँ पे देख लो वर्चुअल और इरेक्टेड इमेज है। तो गाइज यहाँ पे ध्यान देना अच्छे से, अगर हमारा ऑब्जेक्ट रहेगा F1 और O के बीच में, अब आपको ये सब याद रखने का F1 किधर है, सारी चीजें किधर हैं, देखो ना F1, F1 किधर है और O किधर है, ये सब आपको याद रखना है। इतनी चिंदी सी बात तो आप समझ सकते हो, F1 और O के बीच में है तो कैसे इमेज बनेगी। एक बात बस याद रखो, जितना पास में रहेगा लेंस के उतना ही इंटरसेक्शन नहीं होगा, और जब इंटरसेक्शन नहीं होता तो हमारी इमेज वर्चुअल बनती है, यानी पीछे बनती है। F1 के अगर आगे गए ना आप, F1 के आगे गए, समझना कि वर्चुअल इमेज पक्का बनेगी, ठीक है। ये बात आपको ध्यान में रखना हमेशा। और F1 के पीछे हो तो कोई टेंशन नहीं, तब आपको आगे इंटरसेक्शन करवा देना, हमेशा करवा देना इंटरसेक्शन। ये बात आप ध्यान में रखना, नहीं तो फिर रॉन्ग हो जाएगा सब कुछ। तो आप यहाँ पे देख लो, on the same side of the lens as the object, वही इमेज हमारी बनी है, मतलब उसी साइड में इमेज बनेगी जहां पे हमारा ऑब्जेक्ट है, उसी साइड में हमारी इमेज बन गई है। समझ गया? तो गाइज ऐसे तरीके से हमको पढ़ना होता है। मैंने सारी इमेज आपको बना के दिखा दी है, आपको इतना सा डाउट भी नहीं होना चाहिए। समझ गया कि नहीं समझ गए आप? चलो अभी तक तो हम सारा का सारा कॉन्वेक्स लेंस का देख रहे थे, अब हम देखने वाले हैं कॉन्केव लेंस के लिए। ठीक है माय डियर, चलो देखो, अगर मान लो सपोज, मान लो सपोज ये हमारा एक कॉन्केव, कॉन्वेक्स लेंस ही है अभी, तो इसमें क्या हो रहा था कि गाइस हम कोई भी अगर कहीं भी ऑब्जेक्ट को खड़ा कर दें और इमेज डालें तो वो हमेशा जाके पहले प्रिंसिपल फोकस से निकलता था। ठीक है, लेकिन अगर गाइस हम ये वाला लेंस का इस्तेमाल करें, ये लेंस का अगर हम इस्तेमाल करें, इसमें भी सेम एफ वन इधर ही रहता है, सेम, ये सेम कंडीशन है यार, सब कुछ सेम, सब कुछ सेम। और इसमें भी अगर ऑब्जेक्ट ऐसा मेरा इमेज गया तो इसमें तो इधर को जाता ही नहीं है, ये डाइवर्जिंग लेंस होता है, मैंने इसके पहले वाली वीडियो में बताया था। ये लेंस में से ऐसी लाइट निकल जाएगी, समझ गए कि नहीं समझ गए? मतलब बाहर को लाइट जाएगी, ये तो अपने आप बैंड घूम रहा है, इधर नहीं आ रहा है कि इंटरसेक्ट हो जाए, दूर जा रहा है, तब तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम की बात है। तो हमेशा याद रखना इसमें हमेशा वर्चुअल इमेजेस ही बनती हैं, ठीक है, क्योंकि हमारा ऑब्जेक्ट कभी, लाइट कभी इंटरसेक्ट होगी ही नहीं कॉन्केव लेंस में, तो हमारी जो इमेज बनेगी हमेशा वर्चुअल ही बनेगी, ये बात आपको ध्यान रखना अच्छे से। तो अब आप यहाँ पे देख लो, मान लो अगर मैंने कॉन्केव लेंस लिया और ये मेरा फोकल पॉइंट एफ वन है, ठीक है, अब ध्यान देना अच्छे से, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है यहाँ पे। मैंने ऑब्जेक्ट को रखा अपने टू एफ वन और एफ वन के बीच में। अब जब ये यहाँ से ऑब्जेक्ट जाएगी, ध्यान देना अच्छे से, जब यहाँ से मेरा ये देखो गया तो ये इधर को भाग जाएगा, इधर को आएगा ही नहीं, समझ है कि नहीं समझ गया? तो इसीलिए गाइस अब देखो क्या होगा, तो और ये दूसरा वाला तो हमको बीच में से निकालना ही होता है, वो तो जाएगा ना। अब हमको इमेज कहाँ से मिलेगी? तो गाइस इमेज के लिए हम इसको क्या करेंगे, वर्चुअली पीछे की तरफ खींचेंगे और जहां पर भी ये लाइट इंटरसेक्ट कर गई वहीं पे हमारी इमेज बनेगी। तो एक बात ध्यान रखना कि कॉन्वेक्स लेंस में अगर ऑब्जेक्ट इधर को है तो हमारी इमेज इधर को बनती है, ठीक है, अगर वो वर्चुअल नहीं है तो, ठीक है। लेकिन कॉन्केव के केस में हमेशा इधर ही इमेज बनेगी और इधर ही हमारा ऑब्जेक्ट भी रहेगा, on the same side, object as well as image will be always on the same side, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है गाइस, ठीक है। तो ये सारी कंडीशन आपको बस इतना सा ही आपकी बुक में दिया है, कॉन्केव का ज्यादा दिमाग नहीं लगाने का, इतना ही आपको देके रखा और कुछ भी नहीं है ज्यादा, ठीक है, बस इतना आपको ध्यान रखना है। नाउ माय डियर, अब देखो, अब हमारा देखो एक एक्सिस रहता है ना, ऐसा हमारा एक्सिस रहता है, यहाँ पे हमारा जीरो रहता है, ठीक है, ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये हमारा वाई एक्सिस है, पॉजिटिव इधर पे सब लाइन आती है, यहाँ पर भी पॉजिटिव सब रहता है, ये भी हमारा एक्स एक्सिस है लेकिन ये हमारा निगेटिव हुआ करता है, है ना, ये हमारा वाई एक्सिस है लेकिन ये भी हमारा निगेटिव रहता है। ये सब हमको मालूम है एक्सिस के बारे में, मैथमेटिक्स में आपने पढ़ा होगा।
नाउ अब गाइज इसी चीज से मैं आपको एक साइन कन्वेंशन के बारे में बताता हूँ। जैसे कि हमको लेंथ तो मेजर करना ही होता है, अब हम इसी से क्वेश्चन भी क्या करेंगे, ऐसे ही क्वेश्चन भी परफॉर्म करेंगे। मान लो जैसे कि मान लो आपके सामने कोई भी ये चीज बना हुआ है, तो अब ये ऑप्टिकल सेंटर से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, फिर यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, हमारी इमेज बनी तो कितनी लंबी इमेज बनी, इमेज की हाइट क्या है, है ना, इमेज का डिस्टेंस कितना दूर इमेज बन रही है, हमारा ऑब्जेक्ट कितना दूर था, है ना, ये सारी चीजें हम फाइंड करेंगे अभी। जैसे ऑब्जेक्ट की हाइट कितनी है, जो हमारा ऑब्जेक्ट है उसका हाइट कितना है, हमारे इमेज की हाइट कितनी है, कितना बड़ा हमारा ऑब्जेक्ट, कितना बड़ा इमेज है, ये सारी चीजें हमको पता करनी होती है। तो गाइज उसके लिए एक साइन कन्वेंशन नाम की चीज है। क्या नाम है? Sign convention. ये सब पता करने के लिए क्या हाइट, ये सब कुछ जानने के लिए अब हम थोड़ा सा बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो कि इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट है, फॉर्मूला वगैरह, ये सब गाइज अभी हम देखने वाले हैं। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे देखो, तो साइन कन्वेंशन के बारे में हम जानने जा रहे हैं। पहले हम कॉन्वेक्स लेंस का जानेंगे। कॉन्वेक्स लेंस के लिए फटाफट यहाँ पे बस थोड़ा सा फोकस करो और कुछ नहीं चाहिए आपको, ठीक है, ध्यान देना बस और कुछ नहीं करना है, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दो अच्छे से। अब देखो दुनिया को गाइस मालूम है, दुनिया को फ्रेंड्स मालूम है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। तो अभी हमको पता है कि हमारा जो ऑब्जेक्ट रहेगा वो हमेशा इस साइड ही रहने वाला है, जो ऑब्जेक्ट रहेगा वो हमेशा इस साइड रहेगा, ठीक है, मतलब इस साइड रहेगा, ओके, इस साइड रहने वाला ऑब्जेक्ट हमारा हमेशा, ओके। चलो ये बात आपको ध्यान रखनी है, ओके। चलो अब गाइज आप ही बताओ कि मान लो अगर सपोज ये आपके सामने कोई एक्सिस है, सपोज दैट कि आपके पास एक एक्सिस है। अब अगर मान लो आप एक्सिस के ऊपर जाते हो, अगर मान लो आप एक्सिस के ऊपर जाते हो, ऊपर की तरफ, अगर आप एक्सिस के ऊपर की तरफ जाते हो तो ऊपर में हमारा देखो हमने देखा ना कि पॉजिटिव रहता है, तो मतलब कि अगर कभी भी हाइट हमारी ऊपर की तरफ है, ऑब्जेक्ट जो हमारा ऊपर की तरफ, हमेशा इधर ऑब्जेक्ट ही रहता है, इधर हमेशा इमेज बनती है। कभी कभार इस साइड जब वर्चुअल का केस आता है तभी हमारी इस साइड कॉन्वेक्स लेंस में वर्चुअल इमेज बनती तो हमारी इस साइड बन जाती है, दोनों सेम साइड हो जाते हैं फिर ऑब्जेक्ट और इमेज, बट हमेशा तो इधर ही रहता है। अब देखो आपका क्या होने वाला है, तो गाइज ये हमारा जो ये इमेज है, ये इमेज हमारी ऊपर रहेगी, तो इसका मतलब हमारे इमेज की जो हाइट हम मेजर करेंगे वो हमेशा पॉजिटिव आएगी। समझ गया? चलो पहला साइन कन्वेंशन क्लियर। दूसरा, अगर मान लो हाइट हमारी ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ है, हमने इन्वर्टेड ऑब्जेक्ट को ही हमने इन्वर्टेड रखा, ऑब्जेक्ट को ही हमने इन्वर्टेड उल्टा रख दिया ऑब्जेक्ट को ही। अभी तक हम ऑब्जेक्ट ऊपर रखते थे, अगर हमने ऑब्जेक्ट ऐसा रख दिया तब तब हमारी ऑब्जेक्ट की जो हाइट रहेगी वो निगेटिव में गिनी जाएगी, हाइट बिलो और ये height above, above height positive, below height negative. समझ गया अच्छे से? और कभी भी अगर आप इस साइड के लिए डिस्टेंस अगर मेजर करोगे, हमेशा डिस्टेंस कहां से मेजर करना है? ओ से। ऑप्टिकल, ऑप्टिकल सेंटर में से ही ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस को मेजर करना है। ऑब्जेक्ट कहीं पर भी रहे, चाहे वो F2 में रहे, F, सॉरी, F टू F one में रहे, या F1 में रहे, या F1 और O के बीच में रहे, या कहीं पर भी रहे, डिस्टेंस हमेशा ऑप्टिकल सेंटर से ही मेजर होगा, लेकिन अगर इस साइड मेजरमेंट कर रहे हो तो वो निगेटिव ही आएगा, क्योंकि इस साइड निगेटिव एक्स एक्सिस होता है। देखो ना, निगेटिव एक्स एक्सिस होता है, तो एक्सिस याद रखना हमेशा, हमेशा इस साइड निगेटिव ही रहने वाला है। एक दो बार वीडियो रिवाइंड करोगे सब समझेगा। अब यहाँ पे आ जाओ, अब ये है हमारा प्रिंसिपल एक्सिस, अब ये हमारा F2 है, ये हमारा टू एफ टू है। हमेशा मेरा इस साइड इमेज ही बनती है, हमने अभी अभी देखा, चाहे वो इन्वर्टेड बने चाहे वो रियल बने, बट इस साइड ही हमारी इमेज बनती है। तो अगर इस साइड कोई डिस्टेंस अगर मेजर करते हो तो वो हमारी पॉजिटिव इमेज बनेगी, क्योंकि इस साइड देखो ना कौन सा एक्सिस रहता है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस होता है इस साइड। यहाँ पे कौन सी इमेज आएगी, इमेज कैसे भी आए, चाहे इन्वर्टेड आए, रियल आए, कुछ भी आए, लेकिन इस साइड जो भी इमेज मेजर करोगे वो कैसा रहेगा, वो जो हमारी इमेज रहेगी कैसी रहेगी गाइस, जो वो हमारी इमेज रहेगी वो इमेज हमारी पॉजिटिव रहेगी। समझ गया, क्योंकि इस साइड हमारा कौन सा एक्सिस होता है, पॉजिटिव एक्सिस होता है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस होता है। तो ये हमारा होगा साइन कन्वेंशन। आप यहाँ पे थोड़ी बहुत बातें आपके लिए लिखी हुई हैं, आप चाहो तो पढ़ सकते हो, इट्स योर चॉइस, अगर आप पढ़ना चाहो तो आपको अच्छा लगे तो पढ़ लो, ठीक है। देखो यहाँ पे ध्यान देना, ये इसे हम कार्टेशियन साइन कन्वेंशन कहते हैं, आप इसे याद कर लेना। कभी भी याद रखना, वही लिखा हुआ है कि object always placed on the left side of the lens, lens के लेफ्ट साइड ही ऑब्जेक्ट को रखना है। हमेशा जिस डिस्टेंसेस होंगे वो पैरेलल रहेंगे प्रिंसिपल एक्सिस को, हमेशा सारे डिस्टेंस पैरेलल आपको मेजर करनी है, मतलब कि जो पैरेलल एक्सिस है उसको पैरेलल ही सारे डिस्टेंस मेजर करना है, ऊपर ऊपर मत मेजर कर लेना, ठीक है। दूसरी बात, दूसरा पॉइंट है कि कोई भी डिस्टेंस आप ओ पॉइंट से ही मेजर करोगे, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है, चाहे वो पॉजिटिव में रहे चाहे वो निगेटिव में रहे, उससे फर्क नहीं पड़ता है। डिस्टेंस जो रहेगा हमेशा perpendicular to the principal axis and above it are taken to be positive. अगर ऊपर की तरफ डिस्टेंस मेजर करते हो तो पॉजिटिव रहेगा। हमको भी पता है कि एक्सिस में हमारा पूरा, पूरा ऊपर की तरफ पॉजिटिव, नीचे की तरफ निगेटिव रहता है, ये हमको भी मालूम है। चौथा पॉइंट वही लिखा है कि अगर नीचे के बिलो मेजर करते हो तो निगेटिव रहेगा, बिलो तो निगेटिव, एबो तो पॉजिटिव, ठीक है। और जो फोकल लेंथ रहेगा ऑफ द कॉन्वेक्स लेंस वो हमेशा पॉजिटिव ही रहेगा, वाइल दैट कॉन्केव के लिए निगेटिव रहेगा। तो कॉन्वेक्स लेंस कभी भी अगर आ गया ना तो कॉन्वेक्स लेंस के लिए जो फोकल लेंथ होता है वो हमेशा पॉजिटिव ही होता है। ये पॉइंट न्यूमेरिकल में आपके लिए बहुत मदद करेगा। कभी कभी आपको फोकल लेंथ पॉजिटिव निगेटिव देके नहीं रखता है, लेकिन आपको कॉन्वेक्स लेंस देके रखेगा तो आपको समझ जाना है कि जो यहाँ पे आ, मतलब न्यूमेरिकल में आप देखना, जब आप क्वेश्चन करोगे ना वर्ड प्रॉब्लम, जब आप कॉन्वेक्स लेंस एक्सरसाइज आपको दिया रहेगा कॉन्वेक्स लेंस, लेकिन फोकल लेंथ जो आपको रहेगा ना वो आपको पॉजिटिव निगेटिव कुछ दे के नहीं रखेगा, तो आपको खुद से लेना पड़ेगा पॉजिटिव है कि निगेटिव है। तो अगर कॉन्वेक्स लेंस है तो पॉजिटिव लेने का, अगर कॉन्केव लेंस दिया रहेगा तो आपको निगेटिव लेना पड़ेगा, निगेटिव। अगर मान लो बोला कि कॉन्केव लेंस में फोकल पॉइंट 25 है, फोकल लेंथ 25 है कॉन्केव लेंस के लिए, तो आपको रियल में गिवन में क्या लेना पड़ेगा, खुद से माइनस पच्चीस आपको लेना पड़ेगा। ये मत पूछना कि फिर किधर माइनस आया। तो कॉन्केव लेंस के लिए हमेशा फोकल लेंथ निगेटिव रहता है और कॉन्वेक्स लेंस के लिए हमेशा फोकल लेंथ पॉजिटिव रहता है। ये बातें आपको समझ के रखनी है। चलो आप देख लो यहाँ पे, अगर आपको देखना चाहो तो it's you can watch here और लुक here, ठीक है। यहाँ पे देख लो आप अच्छे से।
देखो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ एकदम बेस्ट तरीके से, ठीक है। आपको मतलब अच्छे से समझ जाएगा सब कुछ, ठीक है, मस्त अच्छे से समझ जाएगा। देखो यहाँ पे तो ये हमारा गाइस जो यहाँ पे देख के रखा है ये इंसिडेंट रे, ये हमारा देखो कौन सा लेंस है, आप देख सकते हो कॉन्केव लेंस है। तो वही सेम ऊपर जाओगे पॉजिटिव, नीचे जाओगे निगेटिव, इस साइड मेजर करोगे तो निगेटिव रहेगा, इस साइड मेजर करोगे तो आपका पॉजिटिव रहेगा, वो सबको मालूम है। लेकिन फोकल लेंथ कभी भी अगर लेना ना कॉन्केव के लिए, तो कॉन्केव के लिए फोकल लेंथ हमेशा निगेटिव ही रहता है। फोकल लेंथ मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक का लेंथ मेजर करोगे निगेटिव ही आएगा, यहाँ से लेके यहाँ तक मेजर करोगे तो निगेटिव ही आएगा, ठीक है। ये बात आपको ध्यान देना है चाहे जो भी हो जाए। भले आप कॉन्वेक्स मतलब अगर आप कॉन्वेक्स लेंस के लिए मेजर करो तो भले पॉजिटिव बीच में कभी ना कभार आ जाए, लेकिन कॉन्केव लेंस के लिए कोई चांस नहीं है, क्योंकि ये देखो रूल यहाँ पे देख लो आप, चौथा रूल और पांचवा रूल पढ़ लो, अब पांचवा रूल पढ़ लो, the focal length of convex lens is positive while that of concave lens is negative, ठीक है। ये बात आपको हमेशा लाइफ टाइम याद रखनी है, ओके माय डियर। तो ये बातें आपको ध्यान देनी है। चलो अब मैं आपको यहाँ पे कुछ चीजें दिखाना चाहता हूँ जिससे कि जो कि आपको बहुत ही मदद करेगी आपके एग्जाम में और न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। देखो ये है हमारा, अभी हम लेंस फॉर्मूला सीखने जा रहे हैं, पॉइंट है लेंस फॉर्मूला। ये हमारा कॉन्वेक्स लेंस, हम ज्यादातर कॉन्वेक्स लेंस ही इस्तेमाल करेंगे, कॉन्केव में भी सेम कंडीशन ही होती है। ये हमारा कॉन्वेक्स लेंस है। मान लो गाइज ये हमारा एफ वन पॉइंट था, ये हमारा टू एफ वन पॉइंट था, ये हमारा मान लो गाइज की सपोज ये एफ टू पॉइंट है और ये हमारा टू एफ टू पॉइंट है, टू एफ टू पॉइंट है, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पे ध्यान दो, बहुत इंपॉर्टेंट है लेंस फॉर्मूले में, लेंस फॉर्मूले में। तो गाइज अब यहाँ पे एक चीज फ्रेंड्स आपको समझना है कि मान लो अगर मैंने यहाँ पे इमेज अपनी रखी, ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा, तो इमेज कैसे बनेगी, यहाँ से जाएगा और ये ऑप्टिकल सेंटर से एक निकाल दो तो यहाँ पे देखो इस तरीके से आपका इमेज बनेगा। समझ गया कि नहीं समझ गया? ऐसे आपकी इमेज बनेगी। ऑप्टिकल सेंटर से सपोज गया, अब इतना मान लो आप जान सकते हो, ठीक है, ऐसे आपकी इमेज बनेगी। नाउ अब देखो ध्यान से अच्छे से, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बताने जा रहा हूं मैं आपको, ठीक है, ध्यान दो अच्छे से, बहुत जरूरी है। ऑप्टिकल सेंटर से ही डिस्टेंस यानी ओ से ही मेजर करना है। इस साइड मेजर कर रहा हूं, कितना डिस्टेंस आएगा आप ही बताओ जरा, डिस्टेंस कितना है। ये जो लेंथ रहेगा इसे हम क्या कहेंगे, फोकल लेंथ, जहां पे हमारा ऑब्जेक्ट है और जहां से हमारा ये ऑप्टिकल सेंटर है, तो कितना क्या रहेगा ये, ये हमारा फोकल लेंथ कहलाएगा, जिसे मैं एफ कहूंगा। क्या कहूंगा मैं, जिसे एफ कहूंगा, मेरा फोकल लेंथ कहलाएगा वो। दूसरी बात, मेरा ऑब्जेक्ट की कुछ ना कुछ हाइट है तो उसे मैं यू कहूंगा, यू। और मेरा इमेज भी कुछ बना है ना, तो इमेज की भी कुछ हाइट है, तो इमेज की हाइट को मैं वी कहूंगा। तो अब आपको कभी भूलना नहीं चाहिए, समझ में आया जैसे मैंने इमेज बना के आपको समझाया है। तो हाइट रहेगी जो वो यू रहेगी, जो आपका यहाँ पे इमेज बनेगा वो आपका वी रहेगा, और जो आपका ऑप्टिकल सेंटर से जहां ऑब्जेक्ट बैठा है वहां तक का जो डिस्टेंस रहेगा वो आपका एफ रहेगा, ये स्मॉल एफ, जिसे हम फोकल लेंथ कहते हैं। और इन्हीं तीनों का कॉम्बिनेशन अगर आप करते हो इस तरीके से कुछ, यानी कि one F is equal to one upon image की हाइट माइनस ऑब्जेक्ट की हाइट, अगर आप ऐसे लिखो तो ये ऐसे बनता है और ये आपका कहलाएगा लेंस फॉर्मूला, ठीक है। चलो तो गाइज ये आपको अच्छे से समझ चुका है, this is your lens formula, ठीक है। यानी one upon F is equal to one upon V minus one upon U. F क्या है? फोकल लेंथ, ठीक है, फोकल लेंथ अच्छे से याद रखना अच्छे से, ये है आपका फोकल लेंथ। वी क्या है? Height of the image. U क्या है? Height of the object. Okay, ये बातें आपको समझ के रखनी है। अगला कॉन्सेप्ट बढ़ता हूं, मैग्निफिकेशन क्या होता है। तो मैग्निफिकेशन अब देखो यहाँ पे जूमिंग पावर इसे हम कहते हैं, कितना आप जूम कर सकते हो, ये होता है। गाइस देखो, अब जैसे कि मैंने अभी अभी आपको बनाया था ना कि ऐसा आपका ये ऑब्जेक्ट हो गया, अब आपको पता है, आपको सब मालूम है, सब मालूम है आपको कि हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट किधर कैसा रहेगा, कितना ऑब्जेक्ट का हाइट है आपका, कितना आपकी इमेज का हाइट है, ये सब आप जान चुके हो, ठीक है। देखो यहाँ पे तो magnification due to ratio of height of image to the height of object, हम बेसिकली इसमें रेशियो ही निकालते हैं। तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला बस याद कर लो, height of image upon height of object, यानी कि H two upon H one, height of image H two, height of object H one. आपको ये याद करना पड़ेगा कि एच टू मतलब हाइट ऑफ इमेज ही होता है और एच वन मतलब हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट ही होता है, ये आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। चलो सेकंड, अगर गाइस मैं इसके डिस्टेंस की बात करूं, मतलब अगर मैं डिस्टेंस की बात करता हूं, डिस्टेंस की, देखो मैं आपको यहाँ पे एक चीज अभी बता देता हूँ वापस से, आप थोड़ा सा यहाँ पे समझ लो, जो आपके बुक में दिया हुआ है, मैंने वहाँ पे वी और यू ले लिया था, यहाँ पे आप देख लो, यहाँ पे देख लो, ठीक है। चलो इसी चीज को मैं यहाँ बना के दिखा देता हूँ, ठीक है। आपके बुक में जो ले लिया है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको आपको बता दूं, जो आपके बुक में दिया है मैं वही आपको बताता हूँ, ध्यान देना। एफ वन, बाकी वैसे कोई रॉन्ग नहीं होगा, ठीक है। देखो यहाँ पे एफ टू और ये टू एफ टू, ऐसे ध्यान देना अभी अच्छे से, ठीक है। देखो ये जो गाइज हमारा ऑब्जेक्ट है, तो ऑब्जेक्ट की हाइट को ना हम एच वन लेते हैं आपके बुक के अकॉर्डिंग, हाइट एच वन। अब मान लो इसकी ऐसे यहाँ से गया और ये इस तरीके से इसकी ऑब्जेक्ट बन रही है, ध्यान दो अच्छे से, इस तरीके से इसका यहाँ पे इमेज बना, ठीक है, ध्यान दो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसका जो इमेज बनेगा, ये मान लो मैंने इसको एच टू मान लिया, ठीक है, ये हाइट है, ये मेरी हाइट ऑफ इमेज बन गई और ये हाइट ऑफ मेरा ऑब्जेक्ट बन गया। अब देखो ध्यान से, अब डिस्टेंस की बात करता हूं, तो डिस्टेंस कहां से मेजर करना होता है, यहां से मेजर करना होता है। तो अगर मैं ऑप्टिकल सेंटर से डिस्टेंस मेजर करूं तो यहां तक का डिस्टेंस कितना आएगा, तो उसे गाइस मुझे यू लेना है, मतलब ये डिस्टेंस मेरा यू है, ये मेरा डिस्टेंस यू है। और यहां से जो हमारा ये इसी ऑप्टिकल सेंटर से मैं इस साइड इमेज का डिस्टेंस भी मेजर करूंगा फ्रॉम द ऑप्टिकल सेंटर, तो ये मेरा वी माना जाएगा। आपके बुक में ऐसा दिया हुआ है, ठीक है। चलो, और देन आपके बाद इसने लेंस फॉर्मूला अप्लाई किया, one upon V minus one upon U. अब आपको क्लियर कट समझ चुका है। हाइट आपके बुक में एच वन ऑब्जेक्ट के लिए, एच टू इमेज के लिए, जो यू है, यू जो आपको देके रखा है, ये आपका distance from optical centre to the object and v is the distance from optical centre to the image. समझ गया? तो v is the distance of image, u is the distance of object, h1 is the height of object, h2 is the height of image. तो ये इन सभी को कंबाइन करोगे तो आपको लेंस फॉर्मूला बन जाता है। ओके माय डियर, चलो इसको याद रखना अच्छे से। नाउ अभी हम गाइस पावर ऑफ लेंस को थोड़ा समझते हैं एग्जैक्टली भाई पावर ऑफ लेंस क्या कहलाता है, ठीक है। ध्यान देना, पावर वो कैपेसिटी कहलाती है किसी भी लेंस की, वो कैपेसिटी कहलाती है किसी भी किसी भी मतलब कोई भी दुनिया में लेंस रहे तो चाहे वो कॉन्केव रहे चाहे कॉन्वेक्स रहे, कितना कन्वर्ज कर सकता है और कितना डाइवर्ज कर सकता है। अगर वो कॉन्केव कॉन्वेक्स लेंस है तो कितना कन्वर्ज, और अगर वो कॉन्केव लेंस है तो कितना डाइवर्ज कर सकता है इंसिडेंट रे को। डाइवर्ज मतलब दूर भगाना और कॉन्वर्ज मतलब पास में लाना, कितना कर सकता है, उसी कैपेसिटी को हम पावर कहते हैं, जिसे हम पी से दिखाते हैं। और पावर का फॉर्मूला होता है फोकस पॉइंट के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपका फोकस पॉइंट बहुत ज्यादा रहेगा, बहुत ज्यादा फोकस पॉइंट है, ध्यान देना अच्छे से, तो आपकी पावर ऑटोमेटिक कम हो जाएगी। मतलब अगर आपका फोकस पॉइंट बहुत बड़ा रहेगा तो आपका पावर बहुत कम रहेगा, लेकिन अगर आप मान लो आपका फोकस बहुत छोटा है तो आपका पावर बहुत ज्यादा रहेगा। आप ही बताओ ना जरा, अगर मान लो आपके घर में दीवार है और दीवार में अगर बहुत बड़ा होल है तो आपको क्या लगता है लाइट बहुत ताकत से जाएगी आगे, इजीली लाइट निकल जाएगी। लेकिन अगर मान लो आपके घर में वॉल में एक थोड़ा सा होल है और छोटा सा होल है तो उसमें से जो लाइट जाएगी ना बहुत इंटेंस रहेगी, लाइट की चमक बहुत ज़्यादा रहेगी। अगर उस होल, छोटे से होल में से जब लाइट निकलती है तो चमक बहुत ज़्यादा होती है। और यही जो होल होता है इसी को हम फोकस कहते हैं, फोकस, समझ गया। तो बड़ा सा अगर होल रहेगा, फोकस बड़ा रहेगा, बड़ा फोकस तो पावर उसकी कम मानी जाएगी, और अगर फोकस बहुत छोटा है तो पावर बहुत ज़्यादा मानी जाएगी। ये है रियल कॉन्सेप्ट, समझ गया अच्छे से। और यहाँ पर भी आपको वही चीज़ सीख के रखनी है कि जो पावर है उसकी यूनिट है जो डायोप्टर, आप इसको डायोप्टर पढ़ते हो और ये वन अपॉन वन एम आप इसको याद रखना है। तो पावर की यूनिट डायोप्टर, डी, डी हमारे पावर की यूनिट होती है, डी हमारे पी की, यानी पावर की यूनिट हमारे डायोप्टर मतलब डी, ठीक है, ये हमारी यूनिट रहती है। बस यही आपको याद रखना है। और लास्ट एंड लास्ट पॉइंट जो गाइस है आपका हमारा, हमारा, हमारा कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज के बारे में हम सीखते हैं, ठीक है। देखो लेंसेज, मान लो अगर आपके सामने एक लेंस ये है और दूसरा लेंस आपके पास और आ गया, मान लो इस लेंस की पावर P1 है और इस लेंस की पावर P2 है, ठीक है, तो मुझे टोटल लेंस की पावर कितनी हो जाएगी, P is equal to P one plus P two हो जाएगी। और अभी अभी हमने देखा कि मान लो पहले लेंस की पावर क्या होती है फोकल लेंथ के बेसिस पे, तो वन अपॉन एफ होती है। अभी हमने देखा ना कि पावर का फॉर्मूला वन अपॉन एफ होता है, एफ मतलब फोकल लेंथ, मालूम है ना फोकल लेंथ क्या कहलाता है, जहां पे ऑब्जेक्ट है यार वो फोकस का लेंथ, समझ आएगा नहीं समझ गया, इक्वल टू और P1 क्या कहलाएगा, F1 कहलाएगा, प्लस P2 क्या कहलाएगा, F2 कहलाएगा। ये बातें आपको समझ के रखनी है। This is the, this is the real formula. तो चाहे तो आप ये वाला लिखो अगर आप पावर के फॉर्म में लिखना चाहते हो, अगर आप फोकल लेंथ के फॉर्म में लिखना चाहते हो तो ये लिखो। मतलब कि ये बता रहा है ये रिलेशन कि अगर आपको फोकल लेंथ का वैल्यू मालूम है तो आप पावर की वैल्यू को भी निकाल सकते हो, ठीक है, ये बात आपको समझ के रखनी है। तो ये रहा देखो पावर, एक ही बात है, इसमें और इसमें कोई फर्क नहीं होना चाहिए, बात तो एक ही है ना, क्योंकि पावर का फॉर्मूला भी तो क्या होता है वही होता है ना। देखो ना पावर का फॉर्मूला भी वन अपॉन एफ ही होता है, फोकल लेंथ ही रहता है।
ठीक है, अच्छे से समझ गया। तो यही गाइस हमारा पॉइंट था सारा का सारा आज का डिस्कशन का। ये पावर वगैरह वाला सारी चीज़ें आप इसको समझ के रखना अच्छे से। ये पावर है कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज में, जब कभी भी आप दो लेंस को कंबाइन करोगे ना, कंबाइन, तो उनकी पावर ऐड हो जाती है, बस इतना याद रखना। तो देखो पावर ऐड करोगे, देखो ऐसे लिखने का। अब इस चीज़ को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, क्योंकि P का मतलब F होता है, वन अपॉन एफ होता है, तो P1 का मतलब one upon F one, P two का मतलब वन अपॉन एफ टू। तो आप इस तरीके से गाइज लिख सकते हो। So thank you so much for watching this video. आप सोच सकते हो कितना टाइम लगता है पढ़ाने में, दस मिनट में पढ़ा के एक चैप्टर कभी नहीं होता यार, ठीक है। आप समझ लो, अब इतना पढ़ना पड़ेगा तब जाके आप कुछ टॉप वगैरह कर पाओगे बोर्ड में। और ऐसा बताया हूं कि ईच एंड एवरी पॉइंट आपको बस बार बार पूरे वीडियो को ही देखोगे ना, और बस एक ही बार बुक को रीड कर लेना, सब समझ जाएगा। इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आने वाला ह्यूमन आई के बारे में, ह्यूमन आई के बारे में गाइस इसके बाद मैं आपको बताने वाला हूँ। उस वीडियो को मिस बिल्कुल मत करना, नहीं तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम में फंस जाओगे, ठीक है। तो मिलेंगे अगले वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।